अस्सलाम वालेकुम। gajar ka halwa तो आपने बहुत बार बनाया और खाया होगा, लेकिन आज मैं आपके साथ सर्दियों के बहुत ही ख़ास मीठे की रेसिपी शेयर करूंगी। मुझे यकीन है एक बार अगर आपने बना लिया तो मीठे की फेवरेट डिशेस में ये टॉप पर होगी। ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि इसे बनाने का मौका बार-बार नहीं मिलेगा, क्योंकि हम इसको बनाएंगे गाजर से, और ये वाली गाजर सिर्फ सर्दियों में ही मिलती है। ये पतली वाली गाजर हमने ली है जो कि खाने में काफ़ी मीठी होती है। पाँच से छः गाजर हमने लिया है जो कि तकरीबन चार सौ ग्राम है। अब इसको एक ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। इसको ग्रेट करने में मुश्किल से चार से पाँच मिनट लगेगा। इसको ग्रेट करने के लिए मोटे वाले सुराख का ग्रेटर इस्तेमाल कीजिएगा। इस तरह हमने गाजर को ग्रेट कर लिया है। अब एक पैन लेंगे जिसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे, तीन छोटी इलायची डालेंगे। चार से पाँच सेकंड चलाने के बाद गाजर जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ है वो डालेंगे। तीन से चार मिनट फ्राई करेंगे तो गाजर का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा, साथ ही गाजर का जो कच्चापन है वो भी दूर हो जाएगा। तो अब हम इसमें दूध डालेंगे। मैंने सवा लीटर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। गाजर को दूध के साथ मिक्स करेंगे और एक उबाल आने देंगे। इधर हमने वन फोर्थ कप चावल को एक घंटा पहले भिगा दिया था। इसको हम जार में डालकर दरदरा सा पीस लेंगे और दूध के साथ मिक्स कर देंगे और लगातार चलाएंगे, वरना चावल की गुठलियाँ बन जाएंगी। अगर आप इस खीर को और रिच और क्रीमी बनाना चाहते हो तो चावल के साथ आठ दस काजू पीस कर मिला दें। अब हम इसमें हाफ कप मिल्क पाउडर मिला देंगे। लो फ्लेम पर पाउडर को मिक्स करेंगे। आप मिल्क पाउडर की जगह कंडेंस मिल्क मिला सकते हैं या खोया भी डाल सकते हैं, आपकी चॉइस है। धीमी आंच पर मिल्क पाउडर को मिक्स होने तक चलाएंगे। थोड़े से पिस्ता और बादाम काट कर मिलाएंगे। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी थोड़ी देर के बाद दूध को चलाते रहेंगे ताकि तली में ना लगे। किनारों पर जो मलाई जम जाए उसको स्क्रैच करके दूध में मिलाते रहेंगे। इसको लो फ्लेम पर पकने में कम से कम पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लगेगा। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप देखेंगे कि खीर अच्छी खासी गाढ़ी और बिल्कुल रबड़ी जैसी हो गई है। गाजर की इस डिश को कुछ लोग खीर कहते हैं, कुछ लोग gajrela बोलते हैं। आपकी तरफ इसको क्या कहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इस खीर को पकते हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। चावल भी अच्छे से गल चुके हैं और गाजर भी। अब हम इसमें हाफ कप शक्कर ऐड करेंगे जो कि वेट में तकरीबन सौ ग्राम है। आप मीठा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि खीर ज़्यादा मीठी अच्छी नहीं लगती तो मेरे हिसाब से इतना मीठा परफेक्ट है। वैसे आपकी मर्ज़ी है, अगर मीठा बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा लें, अगर कम करना चाहते हो तो कम भी कर सकते हैं, क्योंकि गाजर, दूध और मिल्क पाउडर तीनों ही मीठे हैं।
इसके ऊपर बार बार मलाई की एक परत के जैसे जम जा रही है, तो इसको हटाते रहेंगे। शक्कर डालने के बाद इसका टेक्सचर थोड़ा पतला हो गया है, तो इसको तीन से चार मिनट और पकाएंगे। टोटल पकने में इसको 20 से 25 मिनट का टाइम लगा है। अब ये अपनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी पर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी होगी। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसको दो से तीन मिनट चलाकर भाप निकाल देंगे ताकि ऊपर पपड़ी के जैसे ना जमे। एक घंटे के बाद इसको सर्व करेंगे। तो इस तरह से गाजर के हलवे से ज़्यादा मज़ेदार gajarkikheer या gajrela बनकर रेडी है। सबसे ख़ास बात यह कि इसको ठंडा या गर्म दोनों तरह से सर्व कर सकते हैं। बारीक कटे पिस्ते से garnish कर देंगे। गार्निशिंग आप अपने हिसाब से जैसी चाहें कर सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा कि आपके gajarkikheer या gajrela कैसा बना। तो सर्दियों के इस ख़ास मीठे को ज़रूर बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली मेम्बर्स को खिलाइए। मुझे पूरी उम्मीद है सबको बहुत पसंद आएगी। उम्मीद है रेसिपी पसंद आई होगी तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
फिर हम लोग मिलेंगे इंशाल्लाह एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, फैमिली का ध्यान रखिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।